यहां पर हम लों की जो स्रीज चल रही है most important question for the board examination चाहे वो CBSC board की student हो चाहे गुलराद board के हो चाहे UP board के सब के लिए जहां-जहां भी NCRT की वो follow होती है उनके लिए यह most important questions है इसको है जे test paper भी अगर आप देना चाहे 20 marks के sample paper type में भी आप इसको दे सब्सक्राइब 3R duration की इसाब से काफी अच्छे equation का selection किया गया है अगर आप पूरा देखेंगे इसको तो आपको पता चलेगा किसका answer की कहां पे मिलेगा और ये PDF आपको कैसे download करनी है वो ही आपको यहाँ पे मिलेगा और देखिएगा तो इसमें 1 marks, 2 marks, 3 marks और 4 marks equation को किस तरीके से contribute किया हुआ है वो देखेगा क्योंकि last section जो है वो बहुत ही important है chapter number 6 के लिए तो चलिए देखते हैं section 1 जो की 1 marks के हैं तो इस तरीके के questions मिलेंगे जहाँ पर length दी होगी triangles के sides की और हमें कोई एक particular length निकाल दी होगी तो उसके बारे में यहाँ पर रहेगा similarity of the triangle के basis पे काफी कूछ questions होंगे और Pythagoras theorem जो है उसके basis पे questions पूछे ही जाएंगे यह question MCQ के pattern में हो सकते हैं या one liner के format में यहाँ पे पूछे जा सकते हैं section B में चलते हैं लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने channel को subscribe नहीं किया है तो channel को जरूर से subscribe करिए क्योंकि इस channel पे हर एक subject में हर एक chapter के most IMP की आपको PDF मिलेगी और साथ ही साथ उनका solution भी provide किया जाएगा तो channel को जरूर से subscribe करिए और solution के लिए description box में एक link है हमारे telegram channel की उसको join करेंगे तो आपको solution telegram link पे मिलेगा section B two marks questions है यहाँ पे आप देख सकते हैं कि total मैंने आप 8 questions डाले हुए है और यह 8 में से ही कोई equation आपके body jam में आ सकता है या इसके pattern पे क्योंकि हर equation अपने आप में खास है section C that is the most important section और इसमें हमने 8 questions डाले हुए हैं जिसमें से question number 30 is the most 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 important question number 30 को जरूर से आप करके जाएंगे साथ ही question number 26 है जो की theorem 6.9 है Pythagoras theorem का reverse ठीक है इसके नावाज जो question number 31 है that is also important में भी सबसे ज्यादा important है question number 31 अगर आप इसको solve नहीं कर पा रहे हैं तो इसके solution जो है हमारे telegram channel पे वहाँ से जरूर से इसको देखिए इसके बाद भी अगर आपकी कोई भी query है आप comment करिए हर एक query का solution आपको मिलेगा board exam से related आपकी कोई भी query हमारा target यह है कि आपको किसी भी तरीकी की problem नहीं हो हर एक chapter के important questions आपको मिले और आप exam में अच्छे से अच्छे score करके हमारे सामया हमारा channel growing है आपकी support की ज़रूरत है आप इसको ज्यादा से ज्यादा लोगों तक share करिए और subscribe करवाईए section D जो कि 4 marks का है इसको sometime 5 marks में भी convert कर सकते हैं इसमें जितने भी questions डाले गए है total six questions है यह सभी question बाहुत ही ज्यादा important है इन सभी important में जो सबसे important है that is the figure based question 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 number 35 इसमें हमें प्रूब करना है कि OB square plus OD square is equal to OA square plus OC square और इस type के questions हर बार board exam में पूछे ही जा रहे हैं तो इसके लिए आपको थोड़ा से extra preparation करनी होगी इस पूरे question को अभी एक बार आप solve कर लिजे दुबारे इसको as a test paper भी solve करिए और जितने भी chapters हैं अगर उन सभी की most important जो modelis पर दिये जा रहे हैं अगर उसको solve कर लेंगे तो कोई भी paper आपको tough नहीं लगेगा और आप आसानी से maths में full marks स्कोर कर सकते हैं चैनल को subscribe कर लिजे ताकि इसके बात जो नया chapter आयो नए subject की important है वो भी आपको इसी चैनल पर मिलते हैं मेहनत करते रहें कोई भी doubt हो तुरंद comment करिए तब तक के लिए बाए बाए कर दो है